नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही एक और बढ़िया सी रेसिपी, और वो है गुजराती white kadhi. Gujarati Kadhi दो तरह की होती है, एक येलो कलर वाली होती है और एक वाइट वाली। तो मैंने आपके साथ येलो कलर वाली भी शेयर कर ली है, आज ये वाइट वाली शेयर करने जा रही हूँ जो बहुत ही टेस्टी लगती है। आपने गुजराती में ये सुना ही होगा कढ़ी खिचड़ी। तो यहाँ पर आज हम बनाने जा रही है बढ़िया सी कढ़ी। ये इतनी टेस्टी लगती है ना, बहुत ही लाइट वेट खाना होता है ये, और ये बहुत ही बढ़िया लगती है। उसके लिए एक ओखली ले ले, इसके अंदर आधे इंच अदरक के टुकड़े को काट कर डालें, छः से सात लहसुन की कलियाँ, दो से तीन हरी मिर्ची। अब इन सभी को आपको दरदरा कूट लेना है। इस तरह से यहाँ पर देखिए, आप मिक्सर जार में भी इसे कर सकते हैं, तो दरदरा पीस लीजिएगा, पर उसमें क्या होता है ना, एक ओखली से कुटा हुए का स्वाद ही कुछ अलग होता है, इसलिए आप देख सकते हैं मैंने दरदरा इस तरह से कूट लिया है। उसके बाद अब हम गोल बनाएंगे, तो मैं मिक्सर में बना रही हूँ, आप चाहे तो बाउल में भी बना सकते हैं। गोल बनाने के लिए एक कप दही और दो बड़े चम्मच बेसन। अब इसे ढककर पीस लेना है। मिक्सर में बनाने से क्या होता है ना, बेसन की कोई भी गुठली यानी कि लम्स नहीं रहते हैं, पर आप चाहे तो बाउल में बना सकते हैं। तो उसके बाद गोल भी तैयार है। अब हम गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई रखेंगे और एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। जैसे ही गर्म हो जाए, एक चौथाई चम्मच राई, एक चौथाई चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग, दो लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा, पाँच से छः कड़ी पत्ते और ये दरदरे पीसे हुए अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। इन सभी को एक से दो मिनट तक अच्छे से आपको भुनना है ताकि इन सभी का कच्चापन दूर हो जाए। फिर सूखी लाल मिर्च डाल दे तोड़कर और इसे भी अच्छे से भून ले। यहाँ पर आप देख सकते हैं अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची का कच्चापन भी दूर हो गया और सभी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं। तो ये दही बेसन का गोल डाल देंगे और इसी के साथ ना दो बड़े ग्लास इसके अंदर मैं पानी डाल रही हूँ। पानी डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करते जाना और पकाते जाना है। जैसे जैसे आप इसे पकाते जाएंगे बढ़िया सा उबाल भी आता जाएगा और कढ़ी अच्छे से पकती जाएगी। तो तकरीबन इसे आपको चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है ताकि उबाल भी अच्छा है और ये पकी भी अच्छे। यहाँ पर आप देख सकते हैं पकना शुरू हो गई, तो स्वाद के अनुसार नमक डाल दें और गुड़ डालना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हल्की ये मीठी होती है, white kadhi Gujarati स्पेशल कढ़ी है। तो एक चम्मच इसके अंदर बारीक कटा हुआ गुड़ डाल दें और बस इसे अच्छे से पकाते जाएं। और हाँ, इसे बीच-बीच में ना आपको मिक्स भी करते रहना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कढ़ी जो है ऑलमोस्ट बनकर तैयार है। तो बस थोड़े से धनिया के पत्ते डालना बिल्कुल ना भूलें और अच्छे से मिक्स कर लें। तो ये गुजराती white kadhi बनकर तैयार है। अब इसे हम सर्व करेंगे और इसे गर्मा गर्म आप इसे लीजिए। बहुत ही कम मसाले डले हो आपने देखा ही, और ये हेल्दी है, तो बस आप इसे ऐसे भी पी सकते हैं। और ये स्पेशली खाई जाती है तुअर दाल की खिचड़ी के साथ। गुजराती लोग इसे तुअर दाल की खिचड़ी के साथ खाते हैं, जो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये कढ़ी खिचड़ी का कॉम्बिनेशन ज़रूर ट्राई कीजिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.